हरियाणा में कांग्रेस की हार के साथ ही सहयोगियों ने उस पर वार करना शुरू कर दिया है। इंडिया अलायंस में उसके साथी दल कांग्रेस को घमंडी और सहयोगियों को दरकिनार करने वाली पार्टी का आरोप लगा रहे हैं। आम आदमी पार्टी के सांसद राघव चड्ढा ने ट्वीट कर कांग्रेस पर तंज कसा है। राघव चड्ढा ने लिखा कि हमारी आरज़ू की फिक्र करते तो कुछ और बात होती, आज वो भी पछता रहा होगा मेरा साथ छोड़कर। अगर साथ साथ चलते तो कुछ और बात होती। उद्धव ठाकरे की शिवसेना भी कांग्रेस को सहयोगियों का सम्मान देने की नसीहत दे रही है। संजय राउत ने कहा कि हरियाणा में कांग्रेस इसीलिए हारी क्योंकि उसे लगा कि वो अपने दम पर जीत जाएगी और उसे किसी की जरूरत नहीं है। हरियाणा में कांग्रेस की हार का एक साइड इफेक्ट यूपी में भी दिखा। यूपी में 10 सीटों पर उपचुनाव होने हैं और अखिलेश यादव ने कांग्रेस से बात किए बगैर अपने छह उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया। समाजवादी पार्टी ने करहल से तेज प्रताप यादव, सीसामऊ से नसीम सोलंकी, मिल्कीपुर से अजीत प्रसाद, कटहरी से शोभावती वर्मा, मंझवा से ज्योति बिंद और फूलपुर से मुस्तफा सिद्दीकी को उम्मीदवार बनाया है। बीजेपी कह रही है कि अखिलेश ने जिस तरह एक तरफा तौर पर उम्मीदवारों का ऐलान किया है वो कांग्रेस का अपमान है। वहीं समाजवादी पार्टी के नेता रविदास मेहरोत्रा कह रहे हैं कि कांग्रेस ने भी सपा को हरियाणा में एक भी सीट नहीं दी। सूत्रों के मुताबिक समाजवादी पार्टी यूपी में कांग्रेस को चार सीटें दे सकती है। महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान तो नहीं हुआ है, लेकिन प्रकाश अंबेडकर की पार्टी वंचित बहुजन अघाड़ी ने अपने उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी कर दी है। इस लिस्ट में 10 कैंडिडेट के नाम हैं और खास बात यह है कि सभी 10 उम्मीदवार मुसलमान हैं। कैंडिडेट घोषित किए गए मुस्लिम नेता भी कह रहे हैं कि कांग्रेस ने अब हिंदुत्व की विचारधारा अपना ली है और मुसलमानों के मुद्दों को अनदेखा किया है। उनका यह भी आरोप है कि कांग्रेस ने हाल के चुनावों में मुसलमानों को उचित भागीदारी नहीं दी। लोकसभा चुनाव और एमएलसी चुनाव में मुसलमानों को टिकट नहीं दिया और इसीलिए मुसलमानों को अब वंचित बहुजन अघाड़ी का साथ देना चाहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज महाराष्ट्र को साढ़े सात हजार करोड़ रुपए से ज्यादा की विकास परियोजनाओं की सौगात दी। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस प्रोग्राम में उन्होंने नागपुर में बाबा साहब अंबेडकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट और शिरडी हवाई अड्डे पर इंटीग्रेटेड टर्मिनल भवन की आधारशिला भी रखी। PM modi ने 10 नए सरकारी मेडिकल कॉलेजों का उद्घाटन भी किया। इस मौके पर उन्होंने कांग्रेस पर निशाना भी साधा। मोदी ने कहा कि कांग्रेस अब अर्बन नक्सलियों की सहयोगी बन गई है, वो विकास नहीं विनाश चाहती है। इसलिए महाराष्ट्र की जनता को एकजुट होकर महायुति सरकार को वोट देना होगा, जिससे राज्य और देश का विकास हो।